कि यहाँ जाल मैंना संदीब वेलकम टो मैंड चैनल सू सारय थैंक्यू वीडियो नुः लाइक प्यूंना सप्पोर्ड देंग्स के हुआ पींडि तेह dancing раз शेर करें गरों आपने यारा दोस्तानार ताक की जाल जाल लोकों तक पहुंच सके ते अपने वीडियो अपने सब्सक्राइबर बात सगें ते चैनल बातिए प्लीज यार वीडियो लाइक जरू करें गरों यह तो ही लाइक निकरोगे ते सजेशन बॉक्स से नहीं आएगी यहादा रीच नहीं पतेगी जो प्लीज याद वीदिविडियो नो याइक करते गरो थिसरे बाकी वीडियो बाटने गरो बाकी अपने कुछ सब्सक्राइबरों कहें तो मैं कोशिश करागा कि जो mix करते हैं ते थोड़ी problem हो हिंदी है ते चलो हिंदी चीवी गाल कर देने है So welcome आप सबका चैनल में मेरा नाम है Sandeep So please वीडियो को like कीजे, share कीजे, comment कीजे अच्छे अच्छे और वीडियो को अपने यहारा दोस्तों के साथ share कीजे ताकि जा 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 लोगों के पहुंच सके So guys, आज यहीडी वीडियो है आज यहीडी वीडियो है जी बुला ना तारीच जी मेल यहीडी वीडियो है College का जमाना तो उस वीडिये तो रेक्शन देंगे, अपने कुछ कॉलेजे पल थे कुछ कॉलेजे ने करनां शेर कर रहा है तो विडियो बेदे हैं, बाकी कलना करती हैं विडियो दो बात, लेट स्टार्ट प्ले स्टोर और एप स्टोर पर मौलाना तारिक जमील साहब की ओफिशल मॉबाइल एप्लिकेशन माबाप भी जब समझाते हैं तो डांट पड़के हमारे उस्ताद कारी भी जब समझाते हैं तो माशालब डंडे मार मार कर डंडे में भी तेल लाया हूँ मैं चंगी तरह टिक के पवे मौने तालिप साफ जो हमारे सुबनन्ड थे संटर मॉडल स्कूल में सबसे ज़्यादा मैंने उनकी मार खाई वो ऐसे टिका के मार था से ना एक हाथ यां रखते से और इतनों बड़ा होता था सेफ जिसमें वो सोटी पड़ी होती थी और खालिद मेला मेरा जिगरी यार पचपंच साल से मेरी उसकी होता था देड़ा नेकाल के लाना तो डंड़ा लना अलम मेरे यारो थे और ऐसे अंदर उतर जाता था वो डंड़ा होती थी कि इन्हों एकदाम फिल्म देखकर आए मैं और जावेद नजीर मरहूम फौत हो गया तो वो थोड़ा आगे था वो भागा भागा जाके बिस सर पे लेट गया उल्टा ओके कि मैं तो सुटा पे मैं थोड़ा पीछे था तो मैं बरामदे में पकड़ा गया मुझे जम मारा जम मारा अभी बियान करके मुझे जर में याद आ रहे है अजवेद नजीर बड़ा खुश के तारिक जमीन नो लितर पाएगे मेरा तो नो पता ही नहीं लेगो और आइंड करके सुटा पे है अना कि अराम ना लू तू रिजाई लाइट सौरी दिया टॉँआ यह बहुत गलत तरीका है बहुत गलत तरीका है पता नहीं कहां से आ गया दीनी मदर्सों का भी यही हाल है और यह सकूलों का भी यही हाल है और माँबाब का भी यही हाल है कि माँबाब अपनी बात उतारना चाहते हैं डंडे के साथ शिद्द के साथ, सख्ती के साथ कई दवा मेरे पास मासूम बचचीया बचजे जिए मेरे नंबर मेरा परचा चानी हुआ अब मेरे नमबर थोड़े आएंगे मेरे माबाप मुझे बॉंड डाटेंगे मैं क्या करूँ नहीं का पुतर महेगी करें कोई दम दरू पढ़ा कोई तनू तावीज देमा बुर नादान माबाप हैं जो बच्छों को कम नमबर आने पर डांड़ते हैं इन वालदेन ने अपनी सबसे कीमती दौलत बरबाद करते हैं ए पर बी पर सी पर इसको तालीम थोड़ा ही कहते हैं तालीम तो समझ का नाम है रट्टा लगा के पढ़ लेने का नाम तो तालीम नहीं है अमारा की दोस्ता अनपड़ और वो बहुत बड़ा कारोबारी है समझ का तालुक बड़ाई से ने तो उसने कपड़े के शर्ट्स की दुकान खोली तो उसकी बीवी पढ़ लिकी तो उसने का देखो वन शर्ट फ़र वन पॉंड और थ्री शर्ट फ़र टू पॉंड ए तो याद कर ले जड़ा का कव तो उन्हों ए आखना है ठीका अब एक औरत आई वो रास्ता भूल गई थी वो उसके स्टोर में आगई उसके उसने रास्ता पूछा कि एजेक्स का रास्ता किदर है उनका वन शर्ट फ़र वन पॉंड और थ्री शर्ट फ़र टू पॉंड उसको इहराम हो कि देखने लगी उसमें फिर अपनी बात वर आई उपर के लिए गा वन शर्ट फार वन पॉर्ण थ्री शर्ट फार टू पॉर्ण वो हस्दी हस्दी बार गई एक बंदनू लेकर आई उसने उसको बताया तो उसने का ये तुमसे शर्ट नहीं खरीद रही ये भूल गई ये तुमसे रास्ता पूश रही है और तुमसे वन शर्ट फार वन पॉर्ण बता रही हो तो ये कह रही है कि इसे कहो मेरे घर आ जाया करे मैं इसे मुफ्त मैं अंग्रेजी पढ़ा दूँग तो हमारे जो आजकल के वालदेने ना वो ऐसी तालीम के पीछे डंडे उठा के खड़े हों कि बस तेरा इतने ए आने चाहिए ए आने अच्छे इनसान बने रिस्क यहां लिखा डिग्रियों पे नहीं लिखा हो हमारे वालदेन ने बच्छों को मरीज बना थी और उन्हें डिप्रेशन में कर शिकार कर दिया प्रेशर डाल डाल के डाल डाल के डाल डाल मारे वालदेन ने पढ़ाए ऐसे पर प्रेशर नहीं डाला चुंकि हम तो होसल में रहते थी एक दफा गौर्मन काले लहोर माशाललई मेरे एक अजार में से नवे नमबर आए मुझे कोई परवाई नहीं थी वो था कॉलिज का इम्तिहान उपर बोर्ड का नहीं था कॉलिज का इम्तिहान था तो वो भी एक बड़ी इज़त होता है मैं बड़े फखर से बताता है कोई है जेंदे हजार इचो नवे आए मेरे आए तो हिदायत होता है किसी को प्यार महबब से समझा के अंजाम बताना हमारे बचे तो जबह हो गए स्कूलों पर और पड़ाईयों पर और टूटर और टूशन सेंटर उन बिचारों के जो पनपने की उमर थी बड़ोतरी की और अकल की ग्रोथ की उमर थी वो सारी बरबाद हो जाता है तो जो हिए यह सर निकालते है नाफरमान होते है चुक्छे उनके जो निरॉन्स होते है वो तीन साल की उमर में स्कूल जाते है वो जलना शूर हो जाते है इसी में पिछे से करंट ज़या जाये तो यह फट जाएंगे तूट जाएंगे जब तीन चार साल के बच्चे पर किताबों का बूज लदा जाता है फिर माबाप का प्रेशर होता है तो उनके नियूरान कहते हैं दमागी सेल वो जल जाते हैं फट जाते है फिर जो बड़े होते हम ना माबाप की समझते हैं ना किसी और की समझते है वो अपनी करते हैं अपनी मोजमें होते हिदायत महबत से प्यार से आगे वो ले ले तो ठीक है ना ले तो मेरा handout खरो यह कुरान जोके अर्बवों पे उत्रा है उनकी जुबान में उतरा है उनकी मौशरत को समने रख के उतरा है तो उनके अंदर में उतर गई बात हुदा समंदर में पहाड की उस चोटी को कहते हैं जो पानी से बाहर निकली हुई हो और चमकदार हो सुरज की शौएं पढ़ने से चमकती हो उस जमाने में कम्प्यूटर नहीं मेशीन नहीं बादबान कश्टी हैं रात को सफर करते थे तारों को देख कर तारों की मदद से सम्त तै करते थे मशरी गए मागरे बेए सहरा में अभी अबादी है साओधी के गतर के तो मैंने एक बद्दू से पूशा जो सहरा में रहता है कि तुम लोग तो रेती रेती रास्ता कैसे पहचाने ता वह ऐसे चलते हैं जैसे लिखा होता है लाहौर नवे किलूमेटर उस तरह चलते हैं रेती तो कहा हम सितारों का इलम जाने थे हम सितारों को देखके चलते हैं पर दिन में वो इतना हमारे अंदर होता है कर मुसके मताबिक चलते रहता है रात को चलते थे सितारों को देखकर और दिन में चलते थे इन रोशन चोटियों को देखकर कि ये जगा जगा थी और उनने उनको मतायन कियो था यहां से जद्दे मुरना है यहां से यंबू मुरना है यहां से अदम मुरना है यहां से अकवा मुरना है तो वो उन निशानियों को अगर खो देते थे तो भटक जाते थे और उस जमाने में कोई मौसलात नहीं थे कि वे हम बटक गए हैं हमारी मदद को पहुँच चुब ऐसलतार फिर वो कश्टियां बरबाद हो जाती थी तो हुदा ये जिन्दगी के समंदर में वो रोशन चटान है जो इनसानी कश्टियों को रास्ता दिखाती है कि ये रोशन चटान है और ये जिन्दगी का समंदर है और ये तारिक जमील कश्टी है और इसे रास्ते की तलाश है तो ला कहता है उस चटान को सामने रख यहां से तेरा रास्ता दुनिया की इज़तों को भी जाता है और आगे जन्द को भी जाता है वो क्या है ये है वो कित हुदन लिल मुद्टखी सुरہ फात्या में हमने कहा या ला हमें वो चिटान दिखा या अर्बों के मौशरत के लिए हास्या तर्जमा करना हिदायत है सीधे रास्ते के रहब नमाई फर्माना प्यार के साथ नर्मी के साथ ओए नमाई पड़ा या भी हिदायत के रास्त नमाई आप नमाद अभाने यह हिदाए पहले हिदाएद नहीं पहला सोटा है दूसरे हिदाएद के रास्ता दिखाना है प्यार मौश्त तो वो रोशन चटाँ जो इनसनों को रास्ता दिखाती है पानी के समंदर में और मन्जल का पता बताती है जिन्दगी के समंदर में इन्सानी कश्टियों के लिए कुरान वो चटान है जोने जिन्दगी का पता बताता है आखरत का पता बताता है और सही मन्जल तक पहुँचा देता है जो अब लोग लोग तो ने मुझसे हिदायत मागी ती ना तो लोग ये किताब आगए ये हिदायत का जरीया है ये हिदायत का सामान और सबब है और ये जालिक अलकिताब लाराईव वफी में ऐसा दावा है जो काइनात में ना कोई कर सकता है ना करेगा ना किसी के बस में है सबैलाई जो कुछ इसमें लिखा है इसमें कोई शक नहीं है शक खुद अरबी जुबान का लवज रेप का तर्जमा शक नहीं है शक किसे कहते हैं कि एक आदमी वहाँ वो मिल्लत रोड पे खड़ा है उसको पता ही नहीं कि मदरसा हसनें की देर है तो कभी इदर देखता है कभी उदर देखता है कभी कहता है ये रास्ता जाता है कभी कहता है ये गली जाती है इस कैफियत को शक कहते हैं इसमे nih average ये कैफियत शदीद है दूसरी कैफियत दूसरा लफज है मिरिया वह भी दमागी शक बाली कैफियत होती है लेकिन शक से बहर हलकी होती है कि वु हुआ इसको थोड़ा गुमान हो जाता है कि ये जो डॉबल रोड जा रहा है ये जा रहा है मदर्सा हसनैन को और हो सकता है ये भी हो लेकिन मुझे लगता है ये है इस तरह हो गया एक तरफ ख्याल ज़्यादा हो गया तो इसको कहते है मिरिया राइब किसे कहते हैं कि वो यहां ग्रिन टाउन चौक पर आता है और एक सेकंड के लिए कहते है मदरसा हसने किदर है अब ये किदर है भी पूरा नहीं हुआ कि उसकी नजर पढ़ जाती है हमारे बूर्ड पर मदरसा हसन गो वो किदर वो ये भी ज्यादा है ये भी ज्यादा टाइम है एक लम्हे के तरद्द को अरबी में रइब कहते हैं एक लम्हे की अब्तिदा में थोड़ा तरद्द और उसी लम्हे के आखर में वो तरद्द खत्म हो गया उसे अरबी में रइब कहते हैं तो वो शैंशा कहा रहा है ओ मेरे बेवकूफ बंदो ओ मेरे प्यारे बंदो अल्लाद अलाड से पोगारता है कभी डांड के पोगारता है ओ मेरे बंदो मेरी किताब में तो रैब भी नहीं है कि एक खटक टक टक भी ज्यादा है इतनी देर का भी खटका नहीं है तो मेरी आशक इसमें कहां आएगा जो इतनी दाकतवर किताब हो तुम उसे छोड़ के लोगों के पीछे भागरो कितने बेवकूफ तो पो अधिया वीडियो से वीडियो तो लिंक डिस्रीप्शन चाहे तो तो जागे चिले वीडियो बेहग सकते हो तो बखी मुलाना जी ने अपनी कॉलेज अजमाने दी गलना दसी है कि आप कि दाना नो नो कोट पेंदी हो ती सो आज कल भी धा बेकभा कुट तेनी पहले हिन्हा प्रेशे मुट famoso कार दो आगको मुट के और पर हेवा जानता है सतdesi तिए lange में जो थीसरे साल दों होज्वतар को SpeechET को आगको कीए The प्रेशन चाहिएंदे कि सुसाइड भी कर लेंदे हैं तो बहुत माड़ी कालदा है पर बच्चों ने प्रेशन नहीं देना जाएगा ते बाक्यों नहीं सेके है रिजगते मत्य लिख्या ते कई हो जो लोग है जिना बिना पड़े बहुत अमीर है ते काफी वधिया कम करें अपने जिन्दिकी से सो पढ़न लिखना हां पंदा लिखना वी ज़रूरी है बट ओ रेस नहीं ज़रूरी के मलब उनने जे first आया the मिई first आण पंद लिखना वी ज़रूरी है मैं नि 해 ने कपने लिखना नहीं ज़रूरी बट ओ जड़ी रेय सार्ण उप्रेस भी मकाध अगर मैं हिंदी चीप करना सो वीडियो में बताया कि बिल्कुल बच्चों के उपर प्रेशर नहीं डालना चाहिए कि पढ़ की तरे नंबर लेके आओ और बच्चे का आज काफी डिप्रेशन में चल जाते उसी वज़े से और कई तो पहले दफाव मारते थे अब तो वैसे नहीं मारते मगर बच्चों पर दिबागी प्रेशर इतना है कि बच्चे होल्ड नहीं कर सकते वह प्रेशर जब वो तीसरे साल में होते हैं तो उनके प्रेशर ले रहें दिया लें वहीं समझ सकन्द तो उम्हेंद है वीडियो पसंद आएगी वीडियो देस्ट डिस्क्रिप्शन चाहे ते चाहँ जो सब्स्वाइब करो ते बाकि जिए मेंड़ी वीडियो पसंद है प्लीज यार वीडियो शेर जुरू करा आगरो ते वीडियो वीडियों तो मेंड़ाव संद आगरो अश्वाब करो ते लास बेस्ट करोएब झागरो थे लाइब करोईयों करोईयों आगरो